तो आप सभी साथियों को बहुत बहुत नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आज के इस लेट नाइट सेशन में। आपका अभिनंदन है। आशा करता हूँ कि आप बेहतरीन होंगे, ज़बरदस्त होंगे और शानदार तरीके से अपने आने वाले promotion exam की तैयारी कर रहे होंगे। साथ ही साथ इतनी गर्मी पड़ रही है बहुत सारी, उसके में भी आप अपने उत्साह की गर्मी को बना के रख रहे होंगे। और ये जो हमारा Banking व्यावसायिक जीवन होता है, ये ऐसा जीवन है कि आपको पता ही नहीं चलेगा कैसे जीवन के तीस पैंतीस साल गुजर जाएँगे। जो भी साथी जिनको दस साल से ऊपर की नौकरी हो गई है, वो अपने दस साल पहले के जीवन को याद करें और आज के जीवन को याद करें। दस साल का समय ऐसे गुजर गया कि पता ही नहीं चलेगा, है ना। तो आप सभी साथी काफ़ी देर से जुड़े हैं, आपका स्वागत करता हूँ। सदन जी, कितने साल हो गए आपको नौकरी? सदन शर्मा जी हैं, जुड़े हैं? आवाज़ आ रही मेरी?
जी सर। नमस्ते सर।
नमस्ते नमस्ते सदन जी, कितने साल की नौकरी हो गई आपकी?
एट इयर्स का सर।
आठ साल, वाह। हम्म, कितने पता चल रहा है कितनी जल्दी गुजर गए ना Banking में आठ साल।
जी सर। जी जी जी।
फिर देखते ही देखते आप फिर फोन करेंगे, सर मैं रिटायर हो रहा हूँ, जल्दी आइए रिटायरमेंट समारोह में।
<laughs>
क्योंकि मैं इसलिए ये कह पा रहा हूँ क्योंकि मैं बहुत सारे लोगों से मिलता हूँ, उनके रिटायरमेंट वगैरह में शामिल होता हूँ और उनसे इंटरव्यू करता हूँ।
जी जी जी
तो मुझे पता रहता है, वो बोलते हैं कि पता भी नहीं चला कि कैसे जीवन चला गया, अभी हमने कुछ सोच ही नहीं पाया, कुछ देख ही नहीं पाया और रिटायर हो गए।
जी
ऐसा महसूस करते हैं आप भी ना?
जी जी समय बड़ा फास्टली वे में निकल जाता है सर।
वो इसलिए है क्योंकि Banking इंडस्ट्री एक इंगेज्ड इंडस्ट्री है, एक चैलेंजिंग इंडस्ट्री है, एक चेंजिंग इंडस्ट्री है, एक रिस्पॉन्सिबल इंडस्ट्री है और एक डेडिकेटेड इंडस्ट्री है, और उसी में ही हम काम करते हैं, इसलिए हमें इतना इंगेजमेंट रहता है कि कुछ सोचने समझने के लिए वक्त नहीं रहता है ना। नेहा जी, ऐसा ही बात है ना? नेहा जी जुड़े हैं हमारे, छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया।
जी सर नमस्ते।
नमस्ते नेहा कुमारी जी, आप जरूर सफल होंगे। मैं आपके सफलता की कामना करता हूँ और आप अच्छा इंटरव्यू देने के लिए तैयार होंगे, है ना।
Thank you very much sir.
आप अ, जुड़े रहिए। आप आप यकीन मानिए कि अगर थोड़ा थोड़ा समय अगर सीखने के लिए लगाएँगे ना, तो आप दो तीन साल बाद देखिएगा, बोलेगा वाह सर जिंदगी तो बदल गई, है ना।
जी
सिर्फ Banking के लिए नहीं बोल रहा हूँ, और भी चीज़ों के लिए, क्योंकि आप और मैं एक ही इंडस्ट्री से हैं।
जी जी
मैं आप लोगों के ना जो बोलते हैं एम्पैथी को समझ पाता हूँ, क्योंकि मैं सीधे सीधे उसी से गुजर के आता हूँ।
तो आज के सेशन में नेहा जी थोड़ा साथ दीजिएगा, कुछ कुछ चीज़ें मैं आपसे इंटरव्यू वाला भी पूछूँगा और आपको सिखाऊँगा भी। तो KYC और एंटी मनी लॉन्ड्रिंग गाइडलाइन पे सवाल पूछे जाएँगे आज के इस MCQ Session में। और इस सेशन को देखने के बाद आपको KYC को पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी, सारे क्वेश्चंस कवर होंगे। अगर KYC से रिलेटेड आपके promotion exam में कोई सवाल आएगा तो आप सक्षमता के साथ, सबलता के साथ उसका जवाब दे पाएँगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के पहले सवाल की ओर। फटाफट सेशन होगा, सरल, कठिन, मध्यम तीनों कैटेगरी के सवाल हैं। जहाँ जरूरत पड़ेगी मैं डिस्क्राइब करते जाऊँगा या किसी साथी से पूछते हुए जाऊँगा। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, बहुत ही आसान सा सवाल। What does KYC stand for in the context of banking regulation? तो KYC का फुल फॉर्म पूछा गया है, क्योंकि आ, हमारे सेशन में सारे स्केल के साथी होते हैं तो सीधा सवाल पूछ लेते हैं KYC का फुल फॉर्म क्या है या KYC क्या स्टैंड करता है Banking के रेगुलेशन में। ऑप्शन है नो your customer, तो पहला ही ऑप्शन सही है, तो नो your customer सभी साथी हमारे जैसे रीचा जी और कौन कौन, हरीश जी, दीप्ति जी। दीप्ति जी आवाज़ आ रही है मेरी?
यस सर, आ रही है।
हाँ, मैं तो आप लोगों से बातें करने आता हूँ, बाकी तो आप लोग पढ़ते ही रहते हो, आपके पास तो सारा ज्ञान मोबाइल में है ही है, है ना? Mobile app में थोड़ी थोड़ी बातें करके मैं आपसे डिस्कस करने आता हूँ। दूसरा सवाल स्क्रीन पर लेते हैं। Which organization is primarily responsible for setting global anti-money laundering standard? ऐसा कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जो पूरे दुनिया में प्राथमिक तौर से उत्तरदायी होता है एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के नियम बनाने के लिए? World Bank, International Monetary Fund, Financial Action Task Force, United Nations. तो यहाँ पर जो भी क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन तो काफी इंपॉर्टेंट है, Examination में आने की बहुत ज्यादा संभावनाएँ होती है और हमेशा आता है। तो ये हमारे साथी सब लोग चैट बॉक्स पे इसको बना रहे हैं, इसको जो है इसका आंसर है फाइनेंशियल एक्शन, FATF बोलते हैं। तो ज़्यादातर ये FATF का फुल फॉर्म पूछ लेता है और फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स में से आप इसको जो है ठीक कर देते हैं। तो FATF क्या है, एक ऐसी संस्था है जो दुनिया में एंटी मनी लॉन्ड्रिंग जो होता है उससे मुकाबला करने के लिए पहल करता है और नीति नियम बनाता है कि वैश्विक स्तर पर मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवादी वित्त पोषण के लिए निगरानी करता एजेंसी मान सकते हैं, है ना। नेहा जी, अगर आपसे पूछा जाए इंटरव्यू में कि FATF क्या है इसके बारे में बताइए, तो मैं आपको बता रहा हूँ, वैसा बता दीजिएगा कि महोदय एफ ए टी एफ जिसको फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स कहते हैं, एक वैश्विक स्तर पर, पूरे दुनिया के स्तर पर मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवादी वित्त पोषण के लिए निगरानी करता संस्था है। और इसका उद्देश्य जो है मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवादी वित्त पोषण को रोकने के लिए या ऐसे कार्रवाई को निपटने की जांच करना और उनमें कार्रवाई करने के लिए बनाया गया है। इतना बोल पाएंगे नेहा जी?
जी सर।
हाँ, ये कई बार पूछते हैं, अभी स्केल टू में पूछा गया था एफ ए टी एफ क्या है, क्या काम देखता है, तो कई बार हमको थर्टी सेकंड का समय मिलता है तो इतना ही बोला जा सकता है कि सर एफ ए टी एफ विश्व स्तर पर मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवादी पोषण की निगरानी करता संस्था है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ नवासी में पेरिस में हुई थी। जो जी सेवन जो कंट्री हैं वो मिलकर इसके किए थे और इसका उद्देश्य है मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवादी वित्त पोषण को रोकना, जांच करना और उनमें कार्रवाई करना इसका उद्देश्य है। इतना बोल दीजिएगा, सफलता मिल जाएगी। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर लेते हैं। What is the primary purpose of KYC procedure? KYC procedure का प्राथमिक उद्देश्य क्या होता है? To assess credit risk, credit risk को जांच करना। To verify the identity of customer, ग्राहकों के परिचय को जांच करना या मूल्यांकन करना। To calculate interest rate, to manage internal audit, है ना। तो सदन जी, जब भी कोई ग्राहक आपके पास सबसे पहले आता है खाता खोलने के लिए, तो हमारा पहला जो उसमें कार्रवाई होता है वो कौन सी कार्रवाई होती है?
सर सबसे पहले हम जो पहला कार्रवाई करते हैं केवाईसी का ही करते हैं सर।
बहुत बढ़िया, ये अच्छा बताया आपने कि सबसे पहला जो कार्रवाई होता है वो होता है नो your customer. जो ग्राहक हमारे पास आया है उसके नो your customer करते हैं।
हाँ, sir
तो उसका क्या स्टेज रहता है, कितने स्टेज होते हैं नो your customer के, कितने स्टेज होते हैं?
स्टेज सर सर पहले फर्स्ट स्टेज में तो सर कस्टमर से हम आईडी लेते हैं, खाता फॉर्म देते हैं खाता खोलने के लिए, और उस फॉर्म के बिहार जी।
नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं, ऐसा नहीं। अपने को ना जब ऐसे पूछा जाए तो केवाईसी के चार स्टेज होते हैं, घटक होते हैं ना उसके कंपोनेंट। पहला होता है कस्टमर एक्सेप्टेंस पॉलिसी, दूसरा होता है कस्टमर identification, तीसरा रिस्क मैनेजमेंट और चौथा मॉनिटरिंग ऑफ ट्रांजेक्शन।
हाँ, okay sir, okay okay okay. हाँ हाँ।
ऐसा बताइएगा, है ना। तो बातों बातों में देखिए आप जान गए कैसे बताना है।
जी जी जी।
तो यहाँ पर जो सवाल पूछा गया था, पहला प्राइमरी उद्देश्य क्या है, ये है आइडेंटिफिकेशन ऑफ कस्टमर, क्योंकि आप उसको हम एक्सेप्टेंस कर रहे हैं एज ए कस्टमर एक्सेप्टेंस। तो पहला इसमें जितनी सारी चीजें हैं ये इसके अलावा यही अप्रोप्रिएट लग रहा है, to verify the identify of the customer. अब इसके आइडेंटिफाई ऑफ कस्टमर के तीन तरह के होते हैं। एक होता है आपका proof of identity, proof of address और एक फोटोग्राफ, तीन होते हैं इसके इसके अंदर के। डिटेल में आगे सवाल आएँगे तो हम लोग चर्चा करेंगे कि ऑफिशियली वैलिड डॉक्यूमेंट कौन सा है, officially valid document low risk के लिए क्या है, ये आगे चर्चा करेंगे। बट सदन जी ये जान गए कि अगर KYC के बारे में कंपोनेंट, घटक, स्टेज पूछेगा तो चार स्टेज होते हैं। पहला स्टेज होता है कस्टमर एक्सेप्टेंस पॉलिसी, दूसरा स्टेज होता है कस्टमर आइडेंटिफिकेशन प्रोसीजर और तीसरा होता है <clears throat> risk management, कि कस्टमर को देख के हम रिस्क में देखेंगे कि कौन से रिस्क में, लो रिस्क में, मीडियम रिस्क में, हाई रिस्क में।
जी सर।
और चौथा होता है मॉनिटरिंग ऑफ ट्रांजेक्शन, लगातार मॉनिटरिंग करना। बढ़ते हैं अगले सवाल पर।
जी सर।
अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, which document is commonly required for individual identification verification in KYC?
Okay sir.
हाँ दीप्ति जी, ये जरा बताइए जरा, ये सवाल पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा डॉक्यूमेंट जो है सामान्यतः एक इंडिविजुअल खाता खोलने के लिए उसका जो आइडेंटिफिकेशन वेरिफिकेशन के लिए इस्तेमाल करेंगे। Deepti ji?
Driver licence.
Driving licence क्यों बताइए, अंतर क्या है बाकी में?
सर बाकी वैलिड नहीं ले सकते पर वैलिड नहीं है, मेनली उसको एक्सेप्ट कर उसमें वो रहता है पूरा उसका।
ओके, जैसे यूटिलिटी बिल है, ये तो आइडेंटिफिकेशन नहीं हो सकता, ये ये किसमें इस्तेमाल हो सकता है? ये लेकिन एड्रेस प्रूफ में भी वो ऑफिशियली वैलिड डॉक्यूमेंट नहीं है, लो रिस्क के कस्टमर के लिए है।
एड्रेस प्रूफ के लिए।
लो रिस्क के कस्टमर के लिए रिलैक्सेशन है यूटिलिटी बिल में। रेंटल एग्रीमेंट बिल्कुल नहीं है ऑफिशियली वैलिड में डॉक्यूमेंट में। बैंक स्टेटमेंट एक ऑफिशियली डॉक्यूमेंट नहीं है, लेकिन लो रिस्क के कस्टमर हैं तो उनके लिए ये एड्रेस प्रूफ के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, आइडेंटिफिकेशन के लिए नहीं। तो आइडेंटिफिकेशन के लिए छह डॉक्यूमेंट इस्तेमाल किए जाते हैं। दीप्ति जी आपको याद है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट ऑफिशियली वैलिड डॉक्यूमेंट इस्तेमाल किए जाते हैं? जैसे कि आपने ड्राइविंग लाइसेंस बताया।
Aadhaar card, PAN card, voter ID.
PAN card तो ऑफिशियली वैलिड डॉक्यूमेंट नहीं है, उसको हटा दिया है। आधार कार्ड ठीक है,
Voter ID,
voter ID ठीक है, ड्राइविंग लाइसेंस ठीक है, और बताइए।
पासपोर्ट,
पासपोर्ट ठीक है, और बताइए।
NREGA card,
NPR.
NPR national population register वो सही है, और बताइए।
नरेगा जॉब कार्ड भी होता है क्या सर?
हाँ, नरे मनरेगा जॉब कार्ड भी होता है, है ना। तो ये जो है ऑफिशियली डॉक्यूमेंट है। पैन कार्ड को हटा दिया है, ऑफिशियली वैलिड डॉक्यूमेंट आइडेंटिफिकेशन के लिए हटा दिया। चलिए अगला सवाल चलते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग जो होते हैं उनके regulation required banks to report suspicious transaction to which authority in United State. United State of America में एंटी मनी जो लॉन्ड्रिंग रेगुलेशन है उस उसमें बैंकों को सस्पिशियस ट्रांजैक्शन रिपोर्ट जो है किसको करना होता है अथॉरिटी। तो ये आप लोग नहीं जान रहे होंगे क्योंकि ये कभी क्लास में पढ़ाई नहीं गई है, लेकिन ये financial crime enforcement network FinCEN को किया जाता है। फाइनेंशियल क्राइम इन्फोर्समेंट नेटवर्क को किया जाता है। और अगर यही सवाल इंडिया में पूछा जाए तो क्या जवाब होगा मनीष जी, आप बताइए कि एंटी मनी लॉन्ड्रिंग रेगुलेशन में सस्पिशियस ट्रांजैक्शन बैंकें किसको रिपोर्ट करती हैं इंडिया में?
पीएम एफ आई यू है सर। हाँ।
हाँ, financial intelligence unit IND of India, है ना। तो ये चूंकि अमेरिका का पूछा तो फाइनेंशियल क्राइम इन्फोर्समेंट है, और इंडिया का पूछता तो एफआईयू होगा। चलिए बहुत बढ़िया, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर। What does the term P E P E P stand for in context of anti money laundering? ये बताइए नेहा कुमारी जी, पीईएफ का फुल फॉर्म क्या है?
Sir politics
हाँ जी, आवाज आपकी नहीं आ रही थी।
politically exposed person sir.
हाँ, इसका मतलब क्या आ, समझते हैं? अगर आपको इंटरव्यू में ये पूछ दिया गया कि पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन से आपका क्या आ, क्या जानते हैं या क्या कैसे समझते हैं, कैसे समझाएंगे, तो क्या बोलेंगे? पहले तो मैं आपको समझा दे रहा हूं कि पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन ऐसे पर्सन होते हैं जो राजनीतिक रूप से सजग व्यक्ति होते हैं या राजनीतिक रूप से इंगेज्ड व्यक्ति होते हैं। ऐसे साधारण तौर पे आप बताएंगे महोदय, पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन मतलब वित्तीय विनिमयन में या जो फाइनेंशियल जो उनके जो लेन देन होंगे उनको एक राजनीतिक रूप से सजग व्यक्ति के रूप में देखा जाता है। अगर ऐसा कोई व्यक्ति जिसे प्रमुख सार्वजनिक कार्य सौंपा गया है तो या राजनीतिक रूप से वो उजागर व्यक्ति हैं, राजनीतिक पार्टी से उनका संबंध है, उनके करीबियों तक, उनके रिश्तेदारों के साथ संबंध है, तो उनको भी पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन कहा जाता है। और इसको अगर अगर डिटेल से और भी बताना होगा तो आप कहिएगा कि जब किसी व्यक्ति को राजनीतिक रूप से जनता के समक्ष हो, सार्वजनिक पद पर वो काम करते हैं तो उनकी भूमिका के कारण उनको पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन कहे जाते हैं। और ऐसे जो पर्सन है उनके खाते खोलने के लिए उनको हाई रिस्क में रखा जाता है, इसीलिए इनको जो इनकी निगरानी है खातों की, मॉनिटरिंग ऑफ ट्रांजेक्शन है, वो लगातार करनी होती है और इनको वेरीफाई करना होता है। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। In which year did the FATF release its first set of anti money laundering recommendation? तो उन्नीस सौ सतासी में एफएटीएफ बना था और पहला जो set of anti money laundering recommendation जो किया था 1990 में किया था। उसके बाद तो अभी बहुत सारे समय समय पर आते रहते हैं, लेकिन ये सवाल उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, केवल आपकी जानकारी के लिए है कि उन्नीस सौ सतासी में ये संस्था बनी थी और फिर उसके बाद जो है 1990 में इन्होंने रिकमेंडेशन जारी किया था। जी सेवन की जो बैठक है पेरिस में हुई थी, उसी में ये डिसाइड किया गया था। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। Which of the following is not a component of anti money laundering framework? निम्नलिखित में से कौन सी कार्रवाई एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का घटक नहीं है? Customer due diligence, transaction monitoring, interest rate calculation, reporting of suspicious transaction. Customer due diligence का मतलब होता है कस्टमर के जो भी चीजें जानकारी दी गई हैं उनका मूल्यांकन करना, ये एंटी मनी लॉन्ड्रिंग फ्रेमवर्क का घटक है। ट्रांजैक्शन मॉनिटरिंग, खाते में जो जो ट्रांजैक्शन हो रहे हैं उनको निगरानी रखना, ये भी एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का है। इंटरेस्ट रेट कैलकुलेशन, ये एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का नहीं है, ये गलत जवाब होगा। तो ये मतलब इस क्वेश्चन के लिए सही जवाब होगा कि इंटरेस्ट रेट कैलकुलेशन जो है एएमएल फ्रेमवर्क का हिस्सा नहीं है। और सस्पिशियस एक्टिविटी तो है ही है रिपोर्टिंग। अगला सवाल, what does CDD stand in anti money laundering practices? Neha Kumari ji, CDD का फुल फॉर्म क्या है बताइए,
Customer due diligence sir.
मतलब समझा दीजिए कस्टमर ड्यू डिलीजेंस क्या हुआ। अगर
सर मतलब हमारे बैंक में जो भी कस्टमर आते हैं सर, हम उनका वेरिफिकेशन करते हैं, उनका आइडेंटिटी प्रोसेस करते हैं, आइडेंटिटी वेरिफिकेशन, एड्रेस वेरिफिकेशन और कस्टमर के बारे में जानते हैं, उसी को बोलते हैं सर कस्टमर ड्यू डिलीजेंस।
नहीं मतलब एक, मान लीजिए एग्जाम इसका परि, ये तो है, लेकिन ए, आपको इंटरव्यू में पूछेगा तो ऐसे बताएँगे तो उतना अच्छा नहीं लगेगा, है ना।
जी सर।
तो इसको बोलिएगा कि कस्टमर ड्यू डिलीजेंस ग्राहक के द्वारा दी गई जो भी जानकारी है उस जानकारी का मूल्यांकन करने की जो कार्यवाही है उसको ड्यू डिलीजेंस कहते हैं। ग्राहक वित्तीय संस्थान के साथ जब संबंध स्थापित करता है तो व्यापार से जुड़े या अपने व्यक्तिगत जानकारी जिसमें आइडेंटिटी प्रूफ, एड्रेस प्रूफ सब देता है, तो उन जानकारियों को किसी तृतीय पक्ष से या सार्वजनिक डाटा स्रोत से या उसके मूल्यांकन करना है, ये मूल्यांकन होता है। जैसे कोई भी डॉक्यूमेंट दिए गए हैं तो उनको वेरीफाई करना, ये कस्टमर ड्यू डिलीजेंस होता है। कस्टमर ड्यू डिलीजेंस इसलिए किया जाता है ताकि कोई वित्तीय अपराध हो जाता है तो वित्तीय अपराध हो जाने पर बैंक उसका अनुपालन कर पाए, यही इसका उद्देश्य है। तो ग्राहक का उचित जानकारी का मूल्यांकन करना ये कस्टमर ड्यू डिलीजेंस कहते हैं।
जी सर।
कस्टमर ड्यू डिलीजेंस में ज़्यादातर ये आता है कि ग्राहक ने जो भी बताया है कि मैं बिजनेसमैन हूँ, मेरी इनकम इतनी है, तो फिर उसकी इनकम मान लीजिए बता रहा है कि वो ग्राहक बोल रहा है कृषक है, तो हमें ये एक्सपेक्ट करेंगे कि किसान है तो उसके खाते में दो बार पैसा आएगा, फसल बेचेगा छः छः महीने में पैसा आएगा। अगर उसके खाते में अचानक पैसा आने लगा बहुत ज़्यादा तो हमें सतर्क हो जाना है, मॉनिटरिंग ऑफ ट्रांजेक्शन करना है, अकाउंट में होल्ड लगा देना है, उनसे जांच करनी है कि भाई अचानक क्या हो गया, आपने तो बोला था आप किसान हैं और ये पैसा अचानक आ गया। वो बोलेगा सर आप किसान था पहले, अब बिजनेस स्टार्ट कर दिया, पैसा आने लग गया, तो ये देखो पैसा का इनकम आ गया। तो उसको बोलेंगे आप करंट अकाउंट खोल लीजिए, आपके ट्रांजेक्शन ज़्यादा हो रहे हैं, बिजनेस रिलेटेड है। तो यही काम हमको करना है। इसीलिए हमारे चार घटक होते हैं, customer acceptance policy, identification of customer, risk management और मॉनिटरिंग ऑफ ट्रांजेक्शन। तो कस्टमर ड्यू डिलीजेंस ये कहता है, अगर कोई ग्राहक बोलता है मेरी इनकम एक लाख रुपए है सालाना और उसके खाते में दस लाख रुपए जमा हो रहा है, दस लाख रुपए निकल रहा है, तो ये मनी मूल अकाउंट है। अगर आपने उस अकाउंट को होल्ड नहीं लगाया, उसका ड्यू डिलीजेंस नहीं किया, तो आपको पेनल्टी हो सकती है आरबीआई के द्वारा। चलिए, तो यहाँ पर कस्टमर ड्यू डिलीजेंस का आंसर है। अगला सवाल, which act requires US financial institution to assist US government agency in detecting and preventing money laundering? United State America में जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, मतलब उनके बैंक हैं, उनके साथ यूएस गवर्नमेंट एजेंसी जो है वो मिलकर जो है कोई भी एंटी मनी लॉन्ड्रिंग वाला कार्रवाई करता है, तो ये कौन से एक्ट के तहत करता है? ये यूएस पेट्रियट एक्ट है। तो ये एक्ट जो है ये वहाँ के जो बैंक है और उनके जो फाइन उनकी जो एजेंसी है, ये दोनों मिलके इनको काम करते हैं ताकि कोई भी जो है वित्तीय पोषण आतंकवादियों को ना हो या काले धन पे रोक लगे, इसके लिए काम करते हैं। तो ये यूएस पेट्रियट एक्ट है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, under KYC norms which type of customer is considered high risk and require enhance due diligence? निम्नलिखित में से कौन सा कस्टमर जो है हाई रिस्क में होगा और इनहांस ड्यू डिलीजेंस करना पड़ेगा? Salaried individual, politically expose person, retired individual और स्टूडेंट। तो नेहा जी, ये सैलरीड जो कस्टमर हैं वो कौन से रिस्क में आते हैं?
सर सैलरी तो लो में आएंगे सर।
लो में आएंगे। और ये रिटायर्ड इंडिविजुअल जो पेंशनर हैं?
वो भी लो में ही आएँगे सर।
स्टूडेंट
लो में ही आएँगे सर।
और politically expose person
High risk.
और कोई प्रोप्राइटरशिप फॉर्म है जो बिजनेस करता है वो किसमें आएगा? जैसे
मीडियम है sir.
Neha and Neha, Neha and Neha industry, और वो उसका, उसके मालिक नेहा कुमारी हैं, तो उसको कौन से रिस्क में डालेंगे? प्रोप्राइटर है आप।
Medium.
हाँ जी,
Medium
लो रिस्क में सर।
लो रिस्क नहीं, नहीं, वो प्रोप्राइटरशिप को मीडियम रिस्क में डालते हैं। अगर पार्टनरशिप फॉर्म है तो किसमें डालेंगे? पार्टनरशिप फॉर्म है तो
मीडियम ही डालेंगे सर।
मीडियम डालेंगे। कोई प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो
High risk.
हम्म, पब्लिक लिमिटेड कंपनी है तो
हाई रिस्क ही आएगा सर।
हाई रिस्क में। अगर सोसाइटी है तो
सोसाइटी,
हाई रिस्क में होगा।
सोसाइटी का आइडिया
ट्रस्ट है तो
sir.
High risk.
हाई रिस्क में। और आपका ट्रस्ट है, सोसाइटी है, ये सब हाई हाई रिस्क में आता है, है ना। और ये जो आपकी कैटेगरी है वो जो एक जितना यहाँ पर स्क्रीन पर दिख रहा है, इनमें से politically expose person high risk में होगा, बाकी सब लो रिस्क में होगा। तो यहाँ पर लिखा है हाई रिस्क का कस्टमर जिसको इन्हांस ड्यू डिलीजेंस किया जाता है। मनीष जी सवाल पढ़िए जरा एक बार, ये सवाल क्या लिखा है स्क्रीन पर?
What is the minimum period for which banks are required to maintain record of customer identification according to AML guideline?
हाँ बताइए, कितने रिकॉर्ड्स रखने हैं, मतलब कितने साल तक रखने हैं। तो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग गाइडलाइन जो बोलता है कि कोई भी रिकॉर्ड है पाँच साल तक रखना है, ये उसके परिभाषा में दिया गया है।
पाँच साल।
पहले ये दस साल था, जिसको घटा के उन्होंने पाँच साल कर दिया। ये बार बार ये सवाल जो है पूछता है, रिकॉर्ड्स जो है मेंटेन करना है पाँच साल तक। तो अ, ये आप लोग को भली भांति याद भी हो गया होगा कि कोई भी बैंक है उसको अपने कस्टमर के रिकॉर्ड्स जो है पाँच साल तक मेंटेन करने होते हैं। अगर उसका खाता क्लोज भी हो गया तो भी पाँच साल तक रखना है। What does the CTR stand in the context of anti money laundering? Anti money laundering में सीटीआर किसे कहते हैं नेहा जी? और सीटीआर को अगर आपसे पूछा तो सीटीआर के बारे में क्या जानते हो बोलेंगे तो इंटरव्यू में क्या बताएँगे आप?
Sir CTR means cash transaction report.
हम्म, रिपोर्ट सही है।
और सीटीआर को
हम्म,
डेली जो कैश से रिलेटेड ट्रांजैक्शन होते हैं सर उसी को बोला जाता है कैश ट्रांजैक्शन रिपोर्ट।
ओके,
दस लाख से ऊपर के जो ट्रांजेक्शन होते हैं ना सर।
और
आप बोलिएगा महोदय, सीटीआर ट्रांजैक्शन रिपोर्ट KYC के मुख्य घटकों में से एक उचित कार्रवाई है जिसको बैंक को अनिवार्य तौर से करना होता है, वो होता है कैश ट्रांजैक्शन रिपोर्ट। बैंक में किसी ग्राहक के द्वारा एक माह में अगर नकदी चाहे एक बार या अनेक बार एक महीने में दस लाख या उससे ऊपर के जमा किए जाते हैं तो ऐसे ग्राहकों की जानकारी फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट को वो महीना खत्म होने के पंद्रह दिनों के अंदर बैंकों को देना अनिवार्य होता है। ये जो कार्रवाई है वो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग गाइडलाइन के तहत दी जाती है ताकि काले धन के रो, काले धन के उपयोग पर रोक लगाई जा सके या कोई आतंकवादी गतिविधियों पर वित्त पोषण है उसमें भी रोक लगाई जाए या बेनामी पैसे पर अगर कोई लेन देन हो रहा है तो उस पर रोक उचित कार्रवाई की जा सके। इसके उद्देश्य को देखते हुए कैश ट्रांजैक्शन रिपोर्ट जो है बैंकों को फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट को देनी होती है। ऐसे बोल पाएँगे?
जी सर।
हाँ, प्रैक्टिस करेंगे बोलते बोलते तो आ जाएगा, लेकिन शुरू करेंगे कि कैश ट्रांजैक्शन रिपोर्ट जो है KYC के घटकों में से एक महत्वपूर्ण घटक है जो मॉनिटरिंग ऑफ ट्रांजैक्शन में दी जाती है। कैश ट्रांजैक्शन रिपोर्ट ग्राहकों के 10 लाख से 10 लाख या 10 लाख से अधिक एक महीने में नकदी जमा किए गए हैं उनकी रिपोर्टिंग की जाती है। नकदी जमा या नकदी निकासी के मतलब 10 लाख रुपए के कैश लेन देन, चाहे नकदी जमा हो नकदी निकासी हो, उनकी डिटेल देने होते हैं। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है।
जी सर।
Which of the following is an example of a suspicious activity that may need to be reported under anti-money laundering activity? निम्नलिखित में से कौन सी कार्रवाई जो है सस्पिशियस लगता है आपको तो उसकी रिपोर्ट आप करेंगे फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट को। Large cash deposit inconsistence with the customer profile, regular salary deposit, withdrawal from ATM, ये और payment from payment for utility bills. तो इनमें से ये तो आसानी से आप लोग इसको जान लेंगे। अगर कोई ग्राहक कैश डिपॉजिट लगातार कर रहा है और उसके प्रोफाइल से मैच नहीं हो रहा है तो उसको जो है हम सस्पिशियस ट्रांजैक्शन कहेंगे। एक उदाहरण मैं अभी आपको बताया था, एक ग्राहक बोलता है कि वो किसान है। जब किसान है तो उसका धान का पैसा तब आएगा जब धान बिक रहा होगा, फसल आ रहा होगा, लेकिन वो लगातार कैश डिपॉजिट कर रहा है तो ये सस्पिशियस ट्रांजैक्शन में रिपोर्ट आपको करनी है।
या कोई ग्राहक है उनचास हजार उनचास हजार ऐसे जमा कर रहा है तो सस्पिशियस ट्रांजेक्शन है। कोई ग्राहक के खाते में पैसा सैलरी डिपॉजिट सैलरी के नाम से खाता खोला है लेकिन डेली पैसा आ रहा है कैश, सस्पिशियस ट्रांजेक्शन है, क्योंकि सैलरी तो महीने में एक एक बार आनी चाहिए। जैसे कि आप लोगों के खाते में देख, कोई निगरानी करता होगा ना, स्टाफ के खातों में निगरानी होता है ना, सब ये ये भी सस्पिशियस तरीके से होता है कि ये तो सैलरी पाते हैं, लगातार कैश ट्रांजेक्शन आ रहा है, तो उसको करप्शन के तौर पर देखा जाता है या अदर इनकम के तौर पर देखा जाता है, फिर जांच बिठाई जाती है और फिर कार्रवाई की जाती है। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, What is the main objective of the KYC guideline issued by Reserve Bank of India? KYC guideline का मुख्य उद्देश्य क्या है? To streamline loan approval process, to prevent banks from money laundering activity, to increase bank profit, to increase customer services. तो भारतीय रिजर्व बैंक के दिशा निर्देशों के अनुसार KYC गाइडलाइन का मुख्य उद्देश्य है कि मनी बैंकों को इतना सशक्त बनाना ताकि मनी लॉन्ड्रिंग एक्टिविटी को बैंक रोक पाए। तो इसका आंसर होगा to prevent banks from money laundering activity. अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, which of the following is not typically part of enhanced due diligence? एक होगा कस्टमर ड्यू डिलीजेंस, एक होता है इनहांस ड्यू डिलीजेंस जो हाई रिस्क में करते हैं या सस्पिशियस ट्रांजेक्शन में करते हैं इनहांस ड्यू डिलीजेंस। तो इनमें से कौन सा जो है उसका पार्ट नहीं है? Obtaining information on the source of fund, monitoring transaction more frequently, lowering transaction fees, conducting background checks. जो इनहांस ड्यू डिलीजेंस होता है इसका मायने ही इस, इस सवाल में समझा दिया गया है कि अगर कोई ग्राहक का प्रोफाइल और उसके अकाउंट के ट्रांजैक्शन मैच नहीं हो रहे हैं तो ऐसे कंडीशन में हम नेहा कुमारी जी को भेज देंगे कि उस अकाउंट में जांच करिए कि उसका प्रोफाइल मैच नहीं हो रहा है। तो वो क्या करेंगी कि उसके पास जो पैसा आ रहा है उसको इन्फॉर्मेशन पता करने की कोशिश करेंगी कहाँ कहाँ से पैसा आ रहा है। इसको इन्हांस ड्यू डिलीजेंस कहते हैं। उस खाते में मॉनिटरिंग बढ़ा देंगी, बहुत ज़्यादा चेक करेंगी कि पैसा कहाँ आ रहा है, कहाँ जा रहा है, और उसके बैकग्राउंड को भी चेक करेंगे और फिर उसके बाद रिपोर्ट देंगे। इसको बोलते हैं इन्हांस ड्यू डिलीजेंस। लेकिन ट्रांजेक्शन फीस लोअरिंग करना ये इन्हांस ड्यू डिलीजेंस का हिस्सा नहीं है, इसलिए इसका आंसर होगा ये। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। Under FATF recommendation which of the following should financial institution perform as a part of anti money laundering obligation?
Financial action task force के अनुशंसा के अनुसार निम्नलिखित में से फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो है उसको क्या परफॉर्म करना चाहिए ताकि उनकी जो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग ऑब्लिगेशन पूरा हो सके। Annual profit assessment, employee performance, ongoing transaction monitoring, quarterly monitoring. तो यहाँ पर क्या होता है, मार्केटिंग सर्वे। तो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग जो उत्तरदायित्व है हमारा हमारा ये है, जैसे सदन जी ने बताया, हमेशा ऑनगोइंग ट्रांजेक्शन मॉनिटरिंग करेंगे, क्योंकि आज ग्राहक अच्छा है, कल उसके खाते में अचानक ट्रांजेक्शन होने लग गया। जैसा कि आप लोग देखे भी होंगे, आप अपने अपने खातों में या अपने अपने बैंक के किसी एक ग्राहक के खातों में देखे होंगे कि लगातार पैसा आने लगता है, फ्रॉडुलेंट ट्रांजेक्शन होने लगते हैं। तो ये ऑनगोइंग ट्रांजेक्शन मॉनिटरिंग करनी है, यही अपनी बैंक की लाइबिलिटी है। Which law in the European Union focus on anti-money laundering and counter-terrorism finance? निम्नलिखित में से कौन सा लॉ है जो यूरोपियन यूनियन जो है फोकस करता है anti money laundering and counter terrorism finance में? तो वो है anti money laundering directives four A M L L D. ये आप नहीं जानते होंगे क्योंकि ये जो है पढ़ा नहीं है, ये दूसरे कंट्री का है, तो ये आपके Examination के लिए उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। Which of the following is a common method used in money laundering? वाह, ये जरूर जानते होंगे आप। निम्नलिखित में से कौन सा है जो कॉमन मेथड है वो मनी लॉन्ड्रिंग का, मनी लॉन्ड्रिंग के लिए कॉमन मेथड जो है वो क्या है ये बोला गया है। तो आप लोग बताइए मनी लॉन्ड्रिंग का क्या है। नेहा कुमारी जी, कॉमन मेथड क्या होता है मनी लॉन्ड्रिंग का, बैंक में कैसे होते हैं? उसको बोलते हैं स्फर्मिंग। क्या बोलते हैं उसको? स्फर्मिंग। आप बता पाएंगे नेहा जी स्फर्मिंग क्या, इस इस मुर्फिंग, मतलब स्मर्फिंग बोलेंगे, है ना, ध्यान दिए।
सॉरी सर, नहीं जानती इस बार।
चलिए तो इसको मैं बता देता हूँ कि क्या होता है। जब भी जो काला धन आता है तो काला धन में वो एक खाते से दूसरे खातों में डाला जाता है। पहले तो बैंक में लाया जाता है जिसको बोलते हैं प्लेसमेंट। जब भी कोई अपराध से या गलत तरीके से या किसी बेनामी संपत्ति को Banking में प्रवेश किया जाता है तो पहला काम किया जाता है उसको प्लेसमेंट, बैंक में खाते में किसी में जमा किया जाता है। फिर उसके बाद उसमें धन शोधन किया जाता है, मतलब इसको दूसरे खाते में, उसको दूसरे खाते में ये किया जाता है। तो इसको बोलते हैं इस ए, मतलब स्मर्फिंग, स्मर्फिंग बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं स्मर्फिंग। तो ये जो है कार्रवाई जो है आपका मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर।
सर इसमें सर ये जो बता रहे थे प्लेसमेंट, लेयरिंग, इंटीग्रेशन, ये तीन होता है सर?
हाँ हाँ, तीन होता है वो तो, प्लेसमेंट, रिंग और इंटीग्रेशन।
जी। लेयरिंग,
तो प्लेसमेंट पहली कार्रवाई है कि जब भी कोई गलत तरीके से पैसा कमाया पहले प्लेसमेंट करेगा, फिर लेयरिंग होता है, तो उसको अलग अलग खातों में अलग अलग खातों में रोटेट करता है, फिर इंटीग्रेशन होता है।
इंटीग्रेशन। जी। फिर लेयरिंग कर रहे हैं। जी जी।
इंटीग्रेशन होता है उसको लीगल मनी बना देता है, उसको लीगल मनी बना देता है, एसेट क्रिएट कर देगा, है ना, उसको लीगल मनी बना देता है, गोल्ड खरीद देगा या प्रॉपर्टी खरीद लेगा या कहीं पर लगा देगा पैसे को, है ना।
जी जी सर। जी सर। जी जी। जी जी सर।
चलिए अब बात करते हैं अगले सवाल पर। Why is the beneficial ownership information important in KYC procedure? KYC के प्रोसीजर में बेनिफिशियल ओनरशिप इंपॉर्टेंट होता है। जब भी कोई खाता खोलने आता है, करंट अकाउंट है, तो आप बेनिफिशियल ओनर ऐड करते हैं। बेनिफिशियल ओनर एक ऐसा ओनर होता है जो ऐसे इकाई जिसमें यूनिट या ऐसे यूनिट या ऐसे फर्म जिनका खाता आप खोलते हैं, जैसे कि कोई कंपनी है, फर्म है, तो उनका बेनिफिशियल ओनर जानने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए। तो बेनिफिशियल ओनर के लिए आपने देखा होगा कंपनी की केस में पहले 25% था, अब 10% कर दिया। अगर उसका स्टेक होल्डिंग 10% है या उस कं, उस पर कंट्रोल 10% या उससे ज़्यादा है तो बेनिफिशियल ओनर है। पार्टनरशिप के केस में 10% है, ट्रस्ट के केस में 10% है, सबको कम करके अब 10% कर दिया। तो बेनिफिशियल ओनरशिप इंफॉर्मेशन बैंकों को डालना इसलिए ज़रूरी होता है ताकि उस फर्म में जो भी फाइनेंशियल एक्टिविटी हो रही है उसके असली मालिक का पता चल पाए, उसका असली बेनिफिशियल ओनर कौन है, ताकि कोई भी अगर ऐसे काले धन की संपत्ति की कार्रवाई हो या कोई सा बेनामी संपत्ति की बात हो तो उसको पकड़ा जा सके। यही इसका उद्देश्य है। तो आप लोग सही पढ़ रहे हैं कि यहीं समाप्त करें कि और आगे सवाल जो है हल करने करें, क्या है और करें आगे कर।
सर और करें, और करते हैं ना सर।
चलिए तो पाँच दस सवाल और कर लेते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, what does P M L A stand for? P M L A का फुल फॉर्म पूछा है। तो ये तो आप लोग सब जान लेते होंगे कि prevention of money laundering act जो है पी एम एल ए का इसका फुल फॉर्म है, ताकि भारत सरकार ने मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए एक एक्ट बनाया जिसका नाम है prevention of money laundering act. अगला सवाल है, in which year was the prevention of money laundering act enacted in India? ये आप लोग को याद होगा क्योंकि अभी हमने एक स्पेशल क्लास लगाया था prevention of money laundering act 2002 करके, तो 2002 में ये एक्ट आया था। तो ये साधारण सा सवाल है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, which agency is primarily responsible for enforcing the PMLA in India? Prevention of money laundering act में प्राथमिक तौर से जो इन्फोर्सिंग एजेंसी है कौन है? भारतीय reserve bank, securities and exchange board of India, enforcement directorate, central bureau of investigation. तो जो भी prevention of money laundering act है ना मनीष जी, ये खतरनाक एक्ट है, बेल नहीं मिलता है। देख रहे हो ना अभी पूरा कितने लोग हैं जेल में दिल्ली के। हम्म तो ये ईडी करता है इसको। कौन करता है? इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट करता है। ठीक है, तो अरविंद पांडे जी बता रहे हैं ना, मैंने क्लास में वो उसमें भी बताया था कि इसका जो प्राइमरी रिस्पॉन्सिबल जो अथॉरिटी है वो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट है।
ठीक है सर।
और जब पीएमएलए में जाते हैं तो एक क्या लॉ को पढ़िएगा तो कितना खतरनाक लॉ है, है ना, सब अंदर ही हो जाते हैं सब उसमें। तो मनी लॉन्ड्रिंग मतलब भारत में रह रहे हैं तो मनी लॉन्ड्रिंग अगर आपने किया, अपराध से अगर पैसा कमाया, भ्रष्टाचार से पैसा कमाया, गलत तरीके से पैसा कमाया, षड्यंत्र रच के पैसा कमाया, तो फिर आ जाता है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट। फिर होता है भैया खतरनाक काम। फिर आप लोग देख ही रहे होंगे न्यूज में, है ना, क्या ही होता है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, what is the primary purpose of PMLA? PMLA का प्राइमरी पर्पस क्या है? नेहा जी ऑप्शन पढ़ के बताइए तो आपको क्या लगता है कौन सा कौन सा सही आंसर होगा? नेहा जी, नेहा जी आवाज आ रही?
जी
ऑप्शन पढ़ के बताइए तो इसका कौन सा सही होगा,
और बी होगा sir, to combat money laundering and related crimes.
इसका उद्देश्य। हाँ, उसका क्या मतलब हुआ? To combat money laundering and related crime.
और मतलब पीएमएलए का जो पर्पस है सर, मनी लॉन्ड्रिंग को रोकना और उससे रिलेटेड जो क्राइम है, जो आतंकवाद वित्त पोषण है, उसको रोकना सर।
बहुत बढ़िया। क्या होता है जब भी कोई गलत तरीके से कमाई होती है उसको मनी लॉन्ड्रिंग कहते हैं। तो मनी लॉन्ड्रिंग मतलब जो गलत तरीके से काली काला पैसा है उसको सफेद करना, लॉन्ड्रिंग। जैसे हम आप लोग ना, आज छुट्टी था ना नेहा जी छत्तीसगढ़ में,
जी सर, आज छुट्टी थी।
तो आज वॉशिंग मशीन में कपड़े धोए होंगे, खराब कपड़े, तो वैसे कपड़े धोने के लिए ही ये जो इस्तेमाल होता है ना पैसे को धोने के लिए, उसको मनी लॉन्ड्रिंग कहते हैं। गलत तरीके से पैसा कमाया, उसको धुलाई करेंगे और उसको एक नंबर बना देंगे, अपना लीगल इनकम बना देंगे। तो इसी को रोक लगाना और इससे रिलेटेड जो क्राइम करेगा, इससे रिलेटेड जो काम करेगा, इसको रोकने का उद्देश्य है prevention of money laundering act का। अगला सवाल, under prevention of money laundering act what is the term use for process of making illegal gained money appear legal? आप बताइए सदन जी, मनी लॉन्ड्रिंग के तीन लेयर, तीन स्टेज होते हैं। एक होता है प्लेसमेंट, एक होता है लेयरिंग, एक होता है इंटीग्रेशन। तो उसमें से कौन सा कार्रवाई जो है वो इलीगल मनी को आखिरी में ऐसा बना देता है कि लीगल हो जाए, कौन सी कार्रवाई है वो?
जी सर।
Integration sir.
Integration होगा, वाह क्या बात है, है ना। पहली कार्रवाई अ, जो मनी लॉन्ड्रिंग का जो स्टेज है, तीन स्टेज है। पहला है प्लेसमेंट। प्लेसमेंट का क्या मतलब हुआ?
प्लेसमेंट का पैसा मतलब हुआ सर कुछ कुछ पैसा इस खाते से इध- जम, इधर कुछ कुछ पैसा खाते में जमा कराना।
हाँ, मतलब गलत तरीके से जो पैसा कमाया है उसको जो है Banking सिस्टम में लाना।
जी। लाना, Banking सिस्टम लाना। ओके सर, बहुत अच्छा। हाँ ओके सर।
तो कैसे लाएगा बताओ, कैसे लाएगा? गलत तरीके से पैसा कमाया तो उसको कैसे लाएगा? ट्रांसफर से तो नहीं लाएगा, वो नगद में लाएगा,
नहीं, जमा करा, जमा कराएगा सर।
जमा कराएगा नगद में, है ना।
कुछ अपने साथी के खाते में, कुछ इधर खाते में, कुछ इधर खाते में करके सर जमा कराएगा।
मान मान लीजिए कोई दस लाख रुपए कमाए तो वो सब थोड़े थोड़े पैसा दे देगा ताकि कोई ना हो, फिर उनको बोलेगा मेरे को ट्रांसफर करो बोलेगा,
ट्रांसफर कर दो, वो इंटीग्रेशन हो गया।
वो लेयरिंग हो गया।
लेयरिंग हो, लेयरिंग।
हाँ, फिर फिर ट्रांसफर आया ना, तो वो बोलेगा कि मैं मैं उनसे बिजनेस के लिए मैंने शॉर्ट टर्म बोरो लिया, ये किया, और किसी बिजनेस में लगा देगा उसको, किसी बिजनेस में लगा देगा, उसको क्या बोलेंगे?
लेयरिंग हो गया सर। जी जी।
इंटीग्रेशन। तो बिजनेस में लगा दिया, फैक्ट्री खोल लिया, तो या कुछ अ, उसी पैसे को एक नंबर बना दिया, ठीक है, उसको कहीं एसेट बना दिया, धन की व्यवस्था इस तरीके से कर दिया कि वो म- मतलब ये समझ लो पूरी तरह से गलत तरीके से कमाई गई अ, राशि को लीगल राशि बनाना, ये स्टेज है पहला, आपने अच्छे से बताया।
इंटीग्रेशन। जी जी। जी जी।
प्लेसमेंट मतलब उस पैसे को जो गलत तरीके से कमाए हैं उसको सिस्टम में लाना,
सिस्टम में लाना,
फिर उसको जो है लेयरिंग करना, मतलब शोधन करना उस,
ट्रांसफर करना, इधर से उधर उधर कर देना।
और आखिरी में उसका इस्तेमाल ऐसे कर लेना ताकि वो एकदम लीगल मनी लगे, है ना,
लेयरिंग उलझा देना सर, उलझाना।
उलझा देना, ठीक। चलिए, तो यहाँ इंटीग्रेशन हो गया। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, which of the following is not a stage in the money laundering process. तीन स्टेज होते हैं मनी लॉन्ड्रिंग का, निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? प्लेसमेंट, लेयरिंग, इंटीग्रेशन, इन्वेस्टमेंट। तो इनमें से कौन सा जो है इन्वेस्टमेंट नहीं है?
इन्वेस्टमेंट सर।
ज़्यादातर पॉपुलर सीरीज में आपको याद हो गया होगा कि तीन चीज़ें होती हैं आपके मनी लॉन्ड्रिंग में, प्लेसमेंट, लेयरिंग, इंटीग्रेशन। पहले गलत तरह पैसा कमाएगा, Banking सिस्टम में लाके रख देगा, जमा करेगा, नगद में लाएगा क्योंकि एक नंबर की कमाई नहीं है, एक नंबर की कमाई होती तो ट्रांसफर होके आता, ताकि उसमें देने वाले का भी पता रहता, लेने वाले का भी पता रहता।
पीएलआई।
अब ये प्लेसमेंट करेगा, फिर लेयरिंग करेगा, इंटीग्रेशन करेगा। लेयरिंग मतलब एक दूसरे अकाउंट में ट्रांसफर करता है, इतना घुमाएगा कि पता ही नहीं चलेगा, फिर उसको इंटीग्रेट कर देता है, एक जगह यूटिलाइज कर देता है। <clears throat> What is the threshold amount for reporting suspicious transaction under Prevention of Money Laundering Act? Money Laundering Act में सस्पिशियस ट्रांजैक्शन के लिए एक थ्रेशोल्ड अमाउंट है, वो कितना है? बैंकों में वैसे इसका कोई थ्रेशोल्ड लिमिट नहीं है सस्पिशियस ट्रांजैक्शन का, लेकिन prevention of money laundering act में है, और वो है दस लाख रुपए। दस लाख रुपए का एक थ्रेशोल्ड अमाउंट है रिपोर्टिंग सस्पिशियस ट्रांजेक्शन का है, वो मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत है। बट बैंकों में अगर पूछा जाएगा नॉर्मली एफआईयू को तो उसमें कोई ऐसा नहीं है, छोटे छोटे अमाउंट भी रिपोर्ट किया जा सकता है। <clears throat>
Sir इसमें एस टी एस टी आर में क्या होता है सर?
एसटीआर एक ऐसा है, जैसा कि मैंने बताया, अगर कोई व्यक्ति का प्रोफाइल के आधार पर उसके जमा जो किए जा रहे हैं वो मैच नहीं हो रहा है तो सस्पिशियस ट्रांजेक्शन है। जैसे मनीष जी के खाते में क्या आता है, मनीष जी के खाते में हर महीना अट्ठाईस तारीख को सैलरी क्रेडिट होती है। अचानक अगर डेली एक लाख दो लाख जमा होने लगे, फिर निकलने लगे, मतलब ये समझ लो कैशियर हैं और ये कैश का पैसा लेन देन करते हैं, तो ये सस्पिशियस एक्टिविटी है। अगर लार्ज कैश डिपॉजिट या deposit which are not matched with the profile of customer, तो उसको सस्पिशियस ट्रांजेक्शन है। सस्पिशियस ट्रांजेक्शन के केस में इन्हांस ड्यू डिलीजेंस करना है, आपको इंक्वायरी करनी है और सस्पिशियस कंफर्म हो जाने के बाद उसकी रिपोर्टिंग करनी होती है सात दिनों के अंदर, तो सस्पिशियस ट्रांजेक्शन है। अगर कोई व्यक्ति उनचास हजार उनचास हजार रुपये लाके कैश में ट्रांजेक्शन कर रहा है तो सस्पिशियस ट्रांजेक्शन है। लगातार कैश छोटे छोटे अमाउंट में कैश ट्रांजेक्शन कर रहा है, सस्पिशियस ट्रांजेक्शन। या कोई भी एक्टिविटी कर रहा है जो उसके प्रोफाइल से मैच नहीं है, तो फिर आपको तैयार हो जाना चाहिए इनहांस ड्यू डिलीजेंस की, है ना सदन जी। अगर कोई किसान है तो छह महीने में दो बार तीन बार जमा होगा, भले निकालेगा बार बार निकाल सकता है, उसमें कोई इशू नहीं, लेकिन अचानक बहुत ज़्यादा नगद जमा होने लगा तो आप अलर्ट हो जाओगे ना,
जी सर। जी जी सर।
और नहीं अलर्ट होंगे तो हमारे ऊपर आ जाएगा, है ना।
जी सर।
तो यहाँ पर देखिए आपका सवाल पढ़िए तो क्या लिखा है अ, सदन जी, क्या सवाल है पढ़िए तो।
Which document is not typically required for KYC compliance under PMLA?
हाँ बताइए जरा। ऑप्शन।
ये कह रहा है सर कि कौन सा डॉक्यूमेंट जरूरी नहीं है KYC कंप्लायंस पीएमएल पीएमएलए के लिए अंतर्गत में।
हाँ बताइए।
Sir birth certificate sir, C.
Okay C. तो इसमें पासपोर्ट जो है KYC डॉक्यूमेंट है।
जी जी जी। वोटर I card भी है सर।
और हाँ तो ये ओके, तो बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है, सही बात है।
आधार भी है।
अगला सवाल है, what is the maximum penalty for money laundering under PMLA in India? तो तीन साल की जेल की सजा है जो सात साल बढ़ाई जा सकती है, और पाँच लाख का जुर्माना है। तो यहाँ पर आंसर है पाँच लाख, है ना। ये पीएमएलए वाले उसमें पढ़ाया हूँ, एक बार और देख लीजिएगा तो आपको याद हो जाएगा कि तीन साल के जेल है और उसको बढ़ा के सात साल कर देंगे। और फिर उसके बाद जो है चुनाव प्रचार वगैरह के लिए आपको जमानत मिल सकती है। फिर एग्जाम वगैरह देने के लिए या कुछ इमरजेंसी काम है उसके लिए आ सकते हो। फिर नहीं तो मैक्सिमम पेनल्टी जो है पाँच लाख है। What is the which of the following is a key requirement for bank under AML guideline? निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य जरूरत होता है बैंकों के लिए? Offering higher interest rate, conducting regular internal audit, reporting suspicious transaction, reducing transaction fees. तो बैंकों के लिए मुख्य जो काम होता है, जरूरत होता है, वो सस्पिशियस ट्रांजेक्शन, मनी लॉन्ड्रिंग में निगरानी करनी है और रिपोर्टिंग करनी है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, under prevention of money laundering act who is responsible for maintaining records of transaction? कौन जो है जिम्मेदार होता है ट्रांजेक्शन का रिकॉर्ड रखने के लिए? कस्टमर, गवर्नमेंट, सेंट्रल बैंक मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया या बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। कौन रखेगा नेहा जी बताइए तो, इसकी किसकी जिम्मेदारी होती है रिकॉर्ड मेंटेन करने की? ट्रांजेक्शन की बैंक की जिम्मेदारी होती है। फाइनेंशियल बैंक जो इंडिविजुअल बैंक है उनकी जिम्मेदारी है कि वो रिकॉर्ड मेंटेन करे। अगला है, which of the following is not an objective of anti money laundering policy? निम्नलिखित में से कौन ऑब्जेक्टिव नहीं है? पहला पढ़ते हैं, preventing the use of financial system for money laundering. मतलब मनी लॉन्ड्रिंग के लिए जो गलत तरीके से अगर कोई पैसा कमाया तो हमारा काम है कि उसको Banking सिस्टम में इस्तेमाल करने से रोक लगाना। तो ये तो उद्देश्य है एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का, बराबर है ना सदन जी? आपका, आपकी पोस्टिंग वहाँ की गई है इसलिए ताकि अगर आपके इलाके का कोई ग्राहक जो है गलत तरीके से पैसा कमाया है और उसको आपके बैंक का इस्तेमाल कर रहा है तो इस पर रोक लगाना, ये तो आपका उद्देश्य है। रोक लगाओगे ना?
जी। जी सर।
दूसरा भाग देखते हैं, facilitating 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 large cash transaction without scrutiny. मतलब आप उसको बिना स्क्रूटनी के जितना लाना है कैश जमा करते जाओ, जमा करते जाओ, तो ये नहीं है भाई। बी जो है ना, आप सोचो कोई कैश डेली, आप तो कैशियर हो मान लीजिए, कैश में बैठे हो काउंटर पे, और कोई लगा रहा है ला, कैश ला रहा है कहीं से पच्चीस लाख, बीस लाख, दस लाख, है ना, और आप स्क्रूटनी भी नहीं कर रहे हो कहाँ से इसके पास पैसे आ रहा है, तो ये गड़बड़ है भाई।
जी।
ये है ना सस्पिशियस ट्रांजेक्शन है, इतना सारा कैश कहाँ से आ गया, मतलब इतना नगद आ रहा है तो मतलब कोई ना कोई गलत रास्ते से पैसा आया है। तो ये आपका ऑब्जेक्टिव नहीं है, बाकी सब ऑब्जेक्टिव है। चलिए, what does the term suspicious transaction refers to in context of AML? Suspicious transaction जैसे अभी मनीष जी ने पूछ लिया, मैंने जवाब भी दे दिया कि ऐसी ट्रांजेक्शन जो उसके कस्टमर के प्रोफाइल से मैच ना करता हो उसको सस्पिशियस ट्रांजेक्शन कहते हैं। कस्टमर बोला है कि मैं स्टूडेंट हूँ, लेकिन उसके अकाउंट में ट्रांजेक्शन बड़े धड़ल्ले से कुछ और हो रहा है, तो सस्पिशियस ट्रांजेक्शन।
फिर उसको जांच करिए कि ये कोई हॉस्टल में कोई स्मगलिंग का तो काम नहीं कर रहे हैं या कुछ और तो काम नहीं कर रहे हैं, ये ध्यान देना। अगला आपके स्क्रीन में देखिए, which international body issues recommendation for anti money laundering practices. निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय बॉडी है जो रिकमेंडेशन जारी करता है एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का? International Monetary Fund, Financial Action Task Force, World Trade Organization, United Nation. तो ये तो मोस्ट पॉपुलर सीरीज का सवाल है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के लिए क्या व्यवहार होना चाहिए, क्या नीति नियम होने चाहिए, क्या रिकमेंडेशन होनी चाहिए, जारी करता है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। अगला है, how long must bank in India maintain record of transaction as per PMLA. तो रिकॉर्ड जो हम कोई भी ट्रांजेक्शन हुआ है उसका कितने सालों तक रखते हैं, प्रिजर्व रखते हैं, वह सीधा सीधा पाँच साल। और मोस्ट पॉपुलर सीरीज का सवाल है। अगला है, which term describe the illegal process of concealing the origins of money obtained from the illicit activity. निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है ये डिस्क्राइब करता है जो इलीगल प्रोसेस है, जो पैसा है इलीगल प्रोसेस है, वो इस चीज का कौन सा है, या मनी लॉन्ड्रिंग, काउंटरफिटिंग या टैक्स इवेक्शन या एम्बेजलमेंट। तो यहाँ पर मनी लॉन्ड्रिंग मतलब कोई इलीगल तरीके से पैसा कमाता है, इलीगल तरीके से पैसा कमा के पैसा उसका मतलब मूल जो है, जो पैसा उसको मिला है वो गलत तरीके से पैसा मिला है और उस पैसे को वो लीगल एक्टिविटीज में शामिल करता है, बनाता है लीगल एक्टिविटी में, उस कार्रवाई को बोलते हैं मनी लॉन्ड्रिंग। ये मनी लॉन्ड्रिंग की परिभाषा है सामान्य। What is the main purpose of enhanced due diligence under AML regulation? Anti money laundering जो रेगुलेशन है उसमें मुख्य पर्पस क्या है इनहांस ड्यू डिलीजेंस का? To reduce paper work, to offer better interest rate, to manage high risk customer, to simplify account opening. तो enhance due diligence high risk customer के लिए किया जाता है ताकि उनके जो आपके ट्रांजेक्शन्स हो रहे हैं उन पर निगरानी रखा जा सके और उस पर सही तरीके से रिपोर्टिंग किया जा सके। अगर गलत तरीके से कुछ ऐसा हो रहा है तो उसमें जो फाइनेंशियल इन अपने जो टास्क फोर्स है या फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट है वो कार्रवाई करेगी। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, what does S T R stand in the context of A M L? S T R का फुल फॉर्म पूछा है और एस टी आर का फुल फॉर्म होता है सस्पिशियस ट्रांजेक्शन रिपोर्ट, जो ज़्यादातर यही सवाल पूछा जाता है क्लरिकल टू ऑफिसर में, सस्पिशियस ट्रांजेक्शन एस टी आर का फुल फॉर्म पूछ लेता है, सी डी आर का फुल फॉर्म पूछ लेता है।
Which activities commonly associated with money laundering? निम्नलिखित में से कौन सी जो एक्टिविटी है सामान्यतः मनी लॉन्ड्रिंग करने के लिए इस्तेमाल की जाती है? Small personal loan, structured cash deposit, retail purchases, utility bills. तो इनमें से स्मॉल पर्सनल लोन, अब लोन लिया है तो किसी उद्देश्य के लिए लेगा, ये मनी लॉन्ड्रिंग नहीं है, क्योंकि जब लोन लेते हैं तो उसमें क्रेडिट प्लान होता है कि वो लोन किस लिए ले रहा है, बकरी खरीदेगा, गाय खरीदेगा या या बिजनेस करेगा, तो स्मॉल लोन तो मनी लॉन्ड्रिंग एक्टिविटी नहीं है। स्ट्रक्चर्ड कैश डिपॉजिट मतलब एकदम कैसे कैश डिपॉजिट करेगा, कैश डिपॉजिट कर रहा है मतलब गलत तरीके से पैसा कमा के इधर प्लेसमेंट कर रहा है, तो यही इसका मनी लॉन्ड्रिंग का कॉमनली है structure cash deposit. Cash deposit ला रहा है मतलब किस तरह की कमाई है आप देख जान नहीं सकते हो। <clears throat> Under Prevention of Money Laundering Act, which of the following is a reporting entity required to file report with? India में Prevention of Money Laundering Act के तहत कोई एजेंसी है जो रिपोर्टिंग अथॉरिटी है, सभी बैंकों को उनको रिपोर्ट करना होता है। Reserve Bank of India, Ministry of Finance, Financial Intelligence Unit और इन्फोर्समेंट एजेंसी। तो बैंकों को तो फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट को करना होता है और Prevention of Money Laundering Act में इन्फोर्समेंट डायरेक्टर को भी करना होता है। तो ये सवाल थोड़ा दोनों तरफ से अब इसको ये मान के चलिए, Prevention of Money Laundering Act में जो रिस्पॉन्सिबल अथॉरिटी होता है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट होता है, लेकिन चूंकि यहाँ पर बैंकों को रिपोर्ट करने की बात आती है तो फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट को रिपोर्ट करते हैं। अगर फिर ये रिपोर्ट्स में इसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है तो फिर वो ईडी के पास चला जाता है। फिर ये ईडी जो क्या करता है वो फाइल करता है, मतलब उसमें केस रजिस्टर करेगा और सारी कार्रवाई कराएगा ईडी, फिर उसको जेल भेजेगा, फिर उसमें छानबीन करेगा, साक्ष्य इकट्ठा करेगा, वो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट करते हैं। तो ये KYC गाइडलाइन पे आज का ये सेशन रहा। आशा करते हैं कि कल का सूरज जो है इस तरह से दिखेगा। आज बुद्ध पूर्णिमा है तो आप लोग जिस तरह से बुद्ध पूर्णिमा के दिन जो है भगवान बुद्ध को जो है ज्ञान प्राप्ति हुआ था, उसके बाद उन्होंने अपना व्रत तोड़ा था खीर खाकर, तो ठीक उसी तरह से कल का सूरज जो है आपको बुद्ध पूर्णिमा के रात्रि के बाद ज्ञान की रोशनी के साथ कल का उगेगा। कभी भी संघर्ष से डरना नहीं है, क्योंकि ये कहानी है। जब आप सफल हो जाओगे तो स्क्रीन पर आप आओगे और मेरे साथ संघर्ष की कहानी के साथ जो सफलता मिली है उसको बतानी होती है, इसलिए संघर्ष से क्या डरना है ना। आज का सेशन कैसा लगा आप लोग बताएंगे। मनीष जी, मनीष जी चले गए?
बढ़िया था सर, बहुत ही बढ़िया।
हम्म। चलिए, तो ये KYC का पूरा ना आपका कंप्लीट हो गया। अगला फिर हम ऐसे किसी टॉपिक पे चर्चा करेंगे। कल आपका एक इंटरनल पॉलिसी पढ़ाएँगे, जो मैं बताया था थ्रेशोल्ड लिमिट, मतलब सारे तरह के थ्रेशोल्ड लिमिट पे चर्चा करेंगे। क्रेडिट ऑडिट कितने पे होता है, लीगल ऑडिट कितने पे होता है, रेवेन्यू ऑडिट क्या होता है, ये सारी चीज़ें करेंगे। और फिर एक जनरल Banking का भी एक सेशन अगले दिन लेंगे। तो एज ए बैंकर के पास बहुत सारा समय तो रहता नहीं, लेकिन डेली डेली पढ़ के ही किया जा सकता है, और वो भी साधारण तरीके से और इत्मीनान से सरल तरीके से पढ़ा जा सकता है। मैं उसी में विश्वास भी करता हूँ। कुछ साथी भले ही सो गए होंगे, लेकिन जब इनके पास सवेरा होगा कल का, तो वो रिकॉर्डिंग देखेंगे, तो उन वो भी ज्ञानवान हो जाएँगे और उनको भी अच्छा लगेगा। तो आप सभी के अच्छे कार्य निष्पादन, बेहतर स्वास्थ्य, शानदार सफलता की कामना करते हुए मैं आपसे विदा लेता हूँ। फिर मुलाकात करेंगे अगले सेशन में। अतुल जी बोल रहे हैं बहुत बढ़िया सेशन था, शानदार बोल रहे हैं, वाह ये हुई ना बात। तो बहुत बढ़िया, और भी साथी अच्छा है बोल रहे हैं। आपसे विदा लेते हैं, फिर मुलाकात करेंगे कल। धन्यवाद, थैंक यू सो मच।